संत और बसंत में एक ही समानता है जब बसंत आता है तो प्रकृती सुधर जाती है और संत आता है तो संस्कृती सुधर जाती है देश विदेश में बैटे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमश्कार मैं हूँ आपका अपना मोहित कमल श्रिमाली आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल में और आज के राशी फल यानि की 28 सेप्टेंबर के विशेश एपिसोड में साथ ही आप सभी को बढ़ाई और शुब काम नहीं जिन का आज जनम दिवस है, मैरिज अन्वस्री है या कोई विशेश यादगर दिन है शुरुआत करते हैं सबसे पहले आज की पंचांग से तारिक 28 सितंबर 2023 है और दिन गुरुवार का है आज के विशेश उपाय में आपको बता रहा हूँ अनंत चतुर दशी कब है पूजा महरत किया है, पूजा विधी किया है और यही सारी जानकरी साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा कि गणपती विसर्जन करने का शुब समय आज के दिन कब रहेगा पंचांग की बात करते हैं संबत 2018 का भादरपत शुक्ल पक्ष चल रहा है चतुर दशी तिती रहेगी शाम के 6 बच के 51 मिनिट तक जिसके बाद में पूर्णिमा तिती आरंब होगी पूर्वा भादरपत नक्षत्र रहेगा कुम राशी में चंद्रमा रहेगा रात के 8 बच के 29 मिनिट तक जिसके बाद में मीन राशी में चंद्रमा प्रवेश करेंगे दोपहर के 1 बच के 30 मिनट यान के 1.5 बचे से लेकर के 3 बचे तक रहुकाल का समय है तो शुब चौगड़िया महरत आज के दिन आपको मिलने वाला है दो बार सुभे 9 बच के 32 मिनिट से साड़े बारा बचे और दोपहर में साड़े तीन बचे से पांच बच के 2 मिनिट तक यात्र महरत के अगर बात करते हैं तो पश्चिम एवम उत्तर दिशा आपके शुब साबित हो सकती है पर दिशाशूल दोश, दक्षिन दिशा और साउथ इस्ट, इंग्लिश में कहते हैं साउथ इस्ट हिंदी में कहेंगे आगने तो अगने दिशा में और दक्षन दिशा में यात्रा करने से आपको बचना चाहिए है तो अगर बहुत जादा जरूरी है यात्रा करना तो दिशाशुल्दोश का परिहार करने के लिए दही खा करके आप अपनी यात्रा आरंब कर सकते हैं अब बात करते हैं सुर्योदय कालीन कुंडली में शुब ग्रह योगों की तो आज के दिन संख्या पाश योग, वरिष्ठ योग, वैशी योग, काहल योग, लक्ष्मी योग, केंद्र त्रिकोन राज योग का आपको साथ मिलने वाला है तो जैसे कि आप सब जानते हैं 28 सितंबर यानि कि अनंध चतर दशी तक हम लगातार आपके लिए कवच का निर्मान कर रहे हैं आपके कोई समस्य या कामना पूर्ती है तो उसके लिए अलग लग कवच का निर्मान किया जाता है स्कृ outras पे जो नंबर देख रहे हैं इन नंबर पे आप संपर्क करके जानकारी प्राप्ट कर सकते हैं कई लोग कहते हैं कि कवच पहनने से होता क्या है एक बार नहीं, सौ बार नहीं, हजार बार नहीं, लाखों बार मैं आपको बता चुका हूँ कि कवच किस तरीके से काम करता है अगर अभी भी कोई शंका है तो इन नमबर पे संपर्क करके आप जान सकते हैं कि कवच से कैसे फायदा होता है मेरे टीम मेंबर्स आपकी पूरी सहायता करेंगे और अगर आप ये चाहते हैं कि अपनी कुंडली के अनुसार जो दोष हैं उसके निवारण के ले कवच निर्मान करवाना चाहते है तो उसके लिए आप अपने जनम कुंडली की डीटेल और जो समसियाएं हैं वो हमें फोन करके इन नंबर्स पे बता सकते हैं रहिएगा साफ तौर पर कि मोहित श्रिमाली से कुंडली विशलेशन करवाना है। तब आपके जो समस्या है ये मेरे पास तक पहुचेगी, मैं उसका समाधान आपको बताऊंगा। स्वयम फोन करके। वर्तमान समय को देखते हुए कुछ और जानकारी आपको देता हूँ। अगर जीवन में सुक शांती चाहते हैं, कर्ज के बोज से परिशान है अब कर्ज से राहत चाहते हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष सहित, सर्व एश्वर्य पाना चाहते हैं, तो आपको दस महाविध गंधर्व कवच धारण करना चाहिए, दामपत्य सुक में सामन जस्य की कमी है, एगो की प्रॉब्लम है, सुक में कमी महसूस हो रही है, अपने में पहले जैसा खिचाव एट्रैक्शन आकर्शन नहीं मिल रहा है, तो काम अनंग कवच आपको धारण करना चाहिए है, जाद काया पाने के लिए धनवंत्री कवच धारण किया जा सकता है, घर में कले का वातावरण रहता है, पती पतनी के बीच में हो, पिता पुत्र के बीच में हो, या तफिर घर की महलाओं के बीच में हो, पर एक बात इसमें 100% देखने को मलती है, कि कलेश से घर का वातावरण ब दारण करवाना चाहिए है वर्तमान समय में जो व्यापारी बंदुगन तेजी से आगे बढ़ना चाहते हैं लेकिन बार बार शिकायत रहती है कि कॉम्पेटिशन हावी पड़ जाता है तो आपको लक्षमी नारायन कवच दारण करना चाहिए है क्योंकि लक्षमी जी और वि रहता है तो आपको अपने बच्चों को अश्ट विनायक कवच धारण करवाना चाहिए है और अगर बच्चे छोटे हैं तो उन्हें सरस्वती कवच आपको अवश्य धारण करवाना चाहिए है यदि आप आठों प्रकार की लक्षमी की प्राप्ती चाहते हैं तो अश्ट एक्सान देने वाले हैं, civil services का एक्सान देने वाले हैं, जॉब के लिए कोशिश करते हैं, रोज़गार प्राप्ति की कोशिश करते हैं, तो उन्हें बहुत अच्छे से मालूम है कि बुद्धी बलकी तर्क शक्ती की और इंटर्व्यो में खास तोर पे अपनी आपको वहाँ पे प्रिजेंट करने की काबिलियत बहुत जादा जरूरी है हर इंसान में हर चीज नहीं हो सकती पर जो सेलेक्शन कमिटी है वो हर चीज एक ही इंसान में ढूनना चाहती है ऐसे स्थिती में आपको महाकाली, महासरस्वती और महालक्ष्मी तीनों ही देवियों की विलक्षन शक्ती यानि की त्रिवेनी कवच आपको धारण करना चाहिए हमेशा याद रखिएगा कि बीता हुआ कल बदला नहीं जा सकता है मैं एक बार नहीं, लाखों बार आपको ये कहता हूँ पर आने वाला कल जो है, सुनहेरा कल जो है, आपका भविश्या है, वो आपके हातों में है उसे बदलना आपके हातों में है, सही निरने लेना आपके हातों में है ये फोन नमबर्स पर कॉल करना आपके हाथों में है मैं एक ही चीज़ पर जादा दबाव नहीं डाल सकता लोग कहते हैं कि ये एड है मैं कहता हूँ कि बार बार आपको जानकारी देने की कोशिश है कि आपका सुनहेरा भविश्य जादा दूर नहीं है पर दुर्भाग्य वश्पूर कहीं लोग जब सामने अपकोचनिटी होती है जब सामने सुनहेरा भविश्य होता है पर घबराहट के कारण, डर के कारण या ये कहूं कि जहां है वहां की कमफर्ट जोन से बाहर ना निकलने की इच्छा के कारण उस अपॉचनिटी को कभी नहीं लेते फिर आगे जाकर के वही शिकायत करते हैं कि मेरी जिन्दगी में कोई बदलाव क्यों नहीं होता ये जोतिश जो करते हैं जो बोलते हैं वो किसी काम का नहीं कुंडली में जो दोश बनते हैं, उत्पन होते हैं उनके समधान के लिए आपको लगातार इस चैनल पर मैं आपको बताता रहता हूँ बाते आपको समधान बताता हूँ, आपको रेमिडीज बताता हूँ, आपको टोटके बताता हूँ पर सिर्फ सुनने भर से कुछ नहीं होता है उन उपायों को करना जरूरी है आस्था के साथ में विश्वास के साथ में करना जरूरी है इस बात को समझेएगा चली जादा देरी ना करते हुए आज का राशी फल शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करूँगा मेश राशी की मेश राशी के लिए लेवन्थ हाउस में चंद्रमा है मित्रतारा का साथ अश्टग वर्ग में 30 डॉट सें ओवराल सिच्वेशन हन्रिट परसें पॉस्टिव और ऐसे समय में आप के भाग्य का साथ आपको मिलेगा जिस भी काम को करेंगे उसमें सफलता जरूर मिलेगी ऐसे समय में मन भी बड़ा प्रसंद रहेगा खास तोर पे हस्वुक मिजाज आज का दिन आपका जादा देखने को मिलेगा लोग आस पास के आपकी तरफ आकरश्यत होते नजर आएंगे खास तोर पे जो भी इनसान सोशल मीडिया पर content बनाता है रील बनाता है वीडियो बनाता है उनके लिए बहुत ही जादा अच्छा दिन है यहां political career से जो जुड़े लोग हैं उनके लिए काफी जादा अच्छा दिन है और जो NGO से जुड़े लोग हैं, जो popularity कमाना चाते हैं, अपने NGO को यहाँ पर lime light में लाना चाते हैं, उन लोगों के लिए खास तोर पे आज कदिन सबसे बहतरीन कहा जा सकता है, मीडिया कंपनी के पास में जाएं, या तो फिर न्यूस पेपर कंपनी होती हैं, उनके पास में जाके उनसे आर्टिकल चापनी की आप इस समय में request कर सकते हैं, आपको यहाँ पर जिसे हम कहते हैं कि PR, पबलिक रिलेशन्स जो हैं, वो इस समय में मजबूत करने का मौका मिल सक एक के जगे दस हातों का वहाँ पर होना बहुत जादा लाबदायक सद होगा आपके लिए, यंगस्टर्स इस समय में अपने friendship के अंदर मश्गूर रहने वाले हैं, तो वहीं ग्रहनी जो है, वो भी अपने परिवार को इस समय में कहीं आगे बढ़ाने की कोशिश या तुर फैमिली प्लानिंग के तरफ अपने हजबन के साथ में बात करते हैं जरूर नजर आ सकते हैं, एक अच्छा healthy discussion जिसे हम कहते हैं, वो इस समय में जरूर देखने को मिलने वाला है, यहाँ पर ग्रे कलर का इस्तमाल आज के दिन आपके लिए शुब रहेगा, शुब अंक रहे जो आप efforts डालेंगे उससे जादा इस समय में आपको मुनाफ़ा कमाने का मौका मिल सकता है, अटके हुए पैसे हैं, किसी को दिये थे तो वापिस बाहर निकालने के लिए बहुत जादा आपने मेहनत कर ली, call कर लिए, बार बार जाकर के देखके आगे, पर पैसे निकल नह सकता है, यहां पर फैमिली का सपोर्ट खास तोर पर आपको देखने को मिलेगा, आपका सिल्फ कॉन्फिडेंस इस समय में बढ़ेगा, जिसको हम कहते हैं कि रिष्टों में प्रमोशन होता है, घर में महमान के आने से वो इस समय में आपके लिए मुमकिन होता हुआ नजर तो नहीं अपने फैमिली लाइफ और अपनी पर्सनल लाइफ दोनों के साथ में आप आगे बढ़ते हुए बहुत ही जादा खुशी के साथ आगे बढ़ेंगी, यहां पर एक बात का ध्यान रखिएगा, खर्च जो है, खर्च इस समय में थोड़ा सोच समझ के कीजिएगा और कहीं न कहीं जो confidence हो, उसको over confidence होने से रोकिएगा, वरना बनता हुआ काम आपका last moment पे बिगर सकता है। शुबरंग इस समय में रहेगा आपके लिए green color, शुबंक रहेगा number 3। अब बात करते हैं मिथुन राशी की, मिथुन राशी के लिए 9th house में चंद्रमा है, विपत फिर वो चाहे फटकर के reaction देने की बात हो, आपके boss आपके साथ में अबदर बाशा का प्रयोक कर रहे हो, उसमें उनको रोकने की बात हो, या फिर खास तौर पे team के सामने वापिस से पलट करके जवाब देने की बात हो, या आपके लिए बहुत बहुत जादा नुकसान दा का support खास तौर पे आपको देखने को मिलेगा, तो वहीं पे ये चीज भी देखने को मिलेगी, कि आपके जो subordinates हैं, या फिर खास तौर पे जो competition आपके office में चल रहा है, office politics जो चल रही है, इसके कारण कहीं न कहीं आपको थोड़ा बहुत नुकसान उठाना पड़ सकता है, या फिर जिसे हम कहते हैं कि buttering करने में, दूसरे को अच्छा महसूस कराने में, खुद का कहीं न कहीं चोटा मोटा नुकसान आपको जान पूछ के करना पड़ सकता है, पर ये एक सोची समझी चाल के तहट करें, या फिर जिसको हम कहते हैं, logical thinking के साथ में आगे बढ़ें, तो जादा बहतर रहेगा कि सब को साथ में लेकर के आगे बढ़ने की बात है, यंगस्तर्स खास तोर पे इस समय में एक चीज़ आपको कह दूँ कि confusion हावी रहने वाला है, तो कोई भी debate में, या फिर कोई भी class के अंदर problems में, किसी एक इनसान की side लेने से आपको बचना चा बात है, 80% तो situation यहाँ पर ही आपके लिए negative हो गई, अश्टक वर्गमी 36.सोने से 20% support फिर भी हमें मिल रहा है, इस कारण हम यह कह सकते हैं कि चीज़ों में अगर थोड़ा दिमाग से सोच करके चलें, तो हम कम से कम जीत के पास में रह सकते हैं, यह यह कहें कि नुकसान को minimize कर सकते हैं, यह पर नुकसान तो होना ही है, इस बात को रोका नहीं जा सकता, पर कितना बड़ा वो नुकसान हो सकता है, उसको हम यहाँ पर कम करने की कोश़िश हैं, ज़रूर कर सकते हैं. सबसे पहली बात, अपने गुसे के कारण, अपने irritation के कारण, याद फिर जिसे हम कह कि मैं सबसे बहतर हूँ, ये सोच के कारण आपके काम लास्ट मोमेंट पे बिगड़ सकते हैं, जो आपके सपोर्ट में खड़े रहते हैं, वो इस समय में सपोर्ट आपका छोड़ सकते हैं, यहाँ पर नौकरी पेश हैं, खास तोर पे अपने जो कलीग्स हैं, उनका दूसरों के कंदों पर डालने की कोशिश कहीं ना कहीं पर आपको और जादा दलदल में फसा सकती है, आपके जो सीनियर्स हैं, वो आपके उपर इस समय में आक्शन लेते नजर आ सकते हैं, वो आपके साथ में काम करने से तक मना कर सकते हैं, इस बारे में आपको एक बार ब रहने का तरीका है या फिर जो आप शब्द इस्तमाल करते हैं वो बहुत ही जादा खटोर और कही ना कहीं पर इन एप्रोप्रेट कहेंगे यहां पर ऐसे समय में बड़े बुज़र्ग जो करके हैं खास तौर पर अपनी हेल्थ को लेकर के जादा सावधान रहें रीसेंट सर करते हैं सिंग राश्वी की आपके लिए सेवन्थ हाउस में चंद्रमा है सादक तारह का साथ और अश्ठक वर्ग में 19 डॉट्स हैं ओवरॉल सिच्वेशन 90% यहां पर फिर भी आपके लिए पॉजिटिव है जिसके कारण लेंदेन का काम है अपने बिजनिस को आगे बढ करनी पड़ सकती है ऐसे समय में जो नौकरी पेशा इंसान है अपने इंफुमेशन के साहारे या जिसे हम कहते हैं कि एक नौलेज जो हमने गेन की है इंडस्ट्री में काम करते करते उसके साहारे अपनी नाव को पार लगाने में सफल जरूर सिद होगा यहां पर बड़े ल समझ करके आगे बढ़ना जादा बहते रहेगा या वरशब राशी का चंद्रमा जब आए तब आपको इस समय आगे बढ़के इंवेस्मेंट करने की सोच आगे बढ़ानी होगी यहां पर रेड कलर का इस्तमाल आपके बहुत शुब रहेगा शुब अंक रहेगा नंबर ए अपने काम के अंदर वापिस से लाइन पे लाना काम को डिरेल हुए वे काम को वापिस सही काम पे सही तेजी पकडाना यह समय में देखा जा सकता है खास दोर पर जो व्यापारी वरग है वो इस समय में जो कोशिश है कर रहा था जो प्लानिंग है कही ना कहीं जिसे हम कहते इस समय में अपने कान और आँख दोरों खुले रखने की बात रहेगी क्योंकि आस पास में आइडियाज आपके बहुत सारे हैं, बहुत लोग अच्छी बातें कर रहे हैं, बस आपसे कौन सा काम हो सकता है और कौन सा ऐसा आइडिया है जिसको करने से मैकसिमम फाइदा आपक काफी प्राब्लम्स जो हैं या जिसे हम कहते हैं खास वार पर पर स्नल लाइफ में जो प्राब्लम्स हैं वो आपकी सोल्यूशन आपके परिवार के द्वारा आ सकता है कोशिश कीजेगा आज के दिन कि आप बेज कलर क्रीम कलर का इस्तमाल करें तो शुब अंक रहेगा नमबर थ्री अब बात करते हैं दुलाराशी की आपके लिए फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है प्रत्यारी तारा का साथ और इश्टगवर्ग में 27 डॉट्स हैं अगर हम द जाव जो है वो यहां पर खेलती नजर जरूर आ सकती है गलत लोगों का यहां पर आपको कमपनी देना आपका खुद का ध्यान गलत कामों में लगना खास तोर पे जिसको हम कहते हैं कि अपनी किसमत आजमा के देखता हूँ आसपास में किसी ने बहुत अच्छी कमाई कर ल यह पहले बताने का तरीका इस कारण है कि आप इस गलती को करने से बचें बचे जो हैं खास तोर पे यंगस्टर जो एजुकेशन फील्ड से जुड़े हैं अभी टेकनिकल फील्ड से जुड़े हैं इंजिनेरिंग की पढ़ाई करते हैं सौफ़वेर डेवलमेंट की और यह आज ही नहीं यह आज का जो रात तक का समय है यह आपके लिए बहुत बहुत जादा मेहनत करने का है शायद कोई प्रोजेक्ट आपके हाथ में हो अभी जिसकी कल सब्मिशन डेट आ गई है और अभी तक प्रोजेक्ट कंप्लीशन नहीं हुआ है तो ऐसे में जो ग् चंता ग्रस्त जादा रहेगा सोच विचार करता हुआ जादा नजर आएगा चाहे वो फिर अपने फैनांस को लेकर के हो अपने बिजनिस को लेकर हो नई मशीनरी एक्सपैंशन को लेकर के हो अपने पार्टनर्स को लेकर के हो तो इस समय में यह जो चंता हैं बिना बात की चंता, इस बात का ध्यान रखिएगा, यह जो चंता आप कर रहे हैं, इसका कोई भी रूट नहीं है, कि कहीं से यह चंता जो उगी है आपके मन में, कि इसका कोई कारण हो, कारण कुछ नहीं है, बस नेगेटिविटी जो आपके मन में आ रही है, कि ऐसा हो सकता है, अगर ऐसी प्रॉब्लम होगी तो मैं क्या करूँगा वो hypothetical situations जुआ बना रहे हैं इस कारेंट से जादा परेशान होने वाले हैं शुबरंग ऐसमें रहेगा आपके लिए blue color शुबंक रहेगा number one अब बात करते हैं व्रश्चिक राशी की तो आपके लिए fourth house में चंद्रमा है पर ऐसे समय में मित्रतारा का साथ और श्टग वर्ग में 28 dots 67% सपोर्ट भी देंगे पर यहां पर यह चीज जरूर देखने को मिलेगी कि जो भी आप काम करें उसमें payment को ले करके आज के दिन परेशान होना पड़ सकता है काम कर लिया है payment release नहीं हो रहा या फिर payment सामने वाले टने commitment दिया था कि आज होने वाला है आज आप उनके पास में पहुचें तो वापस एक नया बहाना तयार हो ऐसे समय में व्यापारी वर्ग खास तौर पर financial crunch से गुजरने वाला है जो flow कहते है work capital जो आपको चाहिए होता है उसके लिए आज के दिन जनतो जहत जादा देखने को मिलने वाली है कही ना कहीं पर ऐसे समय में overdraft facility की याद फिर जिसे हम कहते हैं business loan लेने की यहाँ पर problem सामने आ सकती है पर मैं खास तौर पर कहूंगा समय है समय को गुजार लीजे जादा बहतर रहेगा खास तौर पर ऐसे समय में कोई भी बड़ा financial decision लेने से स्वयम को रोक लीजेगा खास तौर पर ऐसे समय में health wise आपको जादा परिशानी देखने को मिलेगी तो वहीं घर परिवार के लोगों की health को लेके भी आप जादा चिंतत नजर आ सकते हैं किसी को hospital ले जाना है hospital में doctor के पास में ले गए डॉक्टर ने कुछ ऐसा कह दिया जिससे एक बार के लिए घबराहट बैट गई अब आसपास में जो scenario आप देखते हैं यहाँ पर बड़े लोगों से खास तौर पे जो आपके supporting है चाहे आपके bosses हो गए आपके बड़े clients हो गए आपके clients के assistant हो गए जो directly आपके साथ में communicate करते हैं उनके साथ में दुर व्यवहार या तो फिर आज के दिन रूखा व्यवहार आपका आपके हातों से कोई बड़ी deal गवा सकता है शुबरंग S में रहेगा आपके लिए येलो कलर शुबंक रहेगा नंबर फो अब बात करते हैं धनू राशी की और आपके लिए आज के दिन राशी भावसी चंद्रमा रहेगा थर्ड हाउस में जनमतारा का साथ अश्ठक वर्ग में 38 डॉट्स हैं ओवरॉल सिच्वेशन यहाँ पर आपके लिए रहेगी 75% पॉजिटिविडी की जिसके कारण अच्छी कमाई भी देखने को मिलेगी तो अपने कॉमपेटिशन को इस समय में हराने की सोच जो है कोशिशें जो है वो सफल हो जाएंगी जिसे हम कहते हैं कि भाग्यवसाथ किसी का साथ मिल जाए कोई काम ऐसा हो जाए कि अपने आप मेरी नाव पार हो जाए वही चीज आज के दिन देखने को मिलेगी कि अपने आप कहीं से कोई ऐसा हाथ आपको सपोर्ट के लिए मिल गया कोई हिल्प के लिए मिल गया जिसने आपका काम पूरा करवाद गया अक्सर जहां गवर्न्मेंट ओफिसेस के धक्के खाते हैं अपनी चपलें घिसते हैं वहाँ पर आज जाते ही आपका काम हो गया कहीं न कहीं आपको सपोर्टिंग फैक्टर जो है वो आज के दिन स्ट्रॉंग मिल रहा है और ऐसे समय में दोस्ती कहें या तफिर कहीं न कहीं दूसरों को फेवर करने की बात कहें वो स्ट्रॉंग रहने वाली है कि दूसरों की मदद करने की तरफ आप जादा इच्छुक रहेंगे यहाँ पर घर परिवार के तो पूरा सपोर्ट मिल ही रहा है पर खास तोर पे ऐसे समय में अपने बच्चों के साथ में विवाद संभव हो सकता है उनकी पढ़ाई को लेकर के और उनकी पढ़ाई को लेकर के ही नहीं बलकि उनके बरताव को अपने परिवार के तरफ जो बरताव है उसको लेके भी कहीं ना कहीं मनमुटाव है बहस है वो छिड सकती है शुबरंग रहेगा आपके लिए पिंक कलर शुबरंग रहेगा नमबर सेवन अब बात करते हैं मकर राशी की मकर राशी के लिए सेकिंड हाउस में चंद्रमा है पर यहां पर संपत तारा का साथ और अश्ठक वर्ग में 20 dots हैं overall situation 67% आपके लिए समय में supportive हो जाएगी ऐसे समय में कोई भी नया काम आप शुरू कर रहे हैं तो इसमें घबराहट बहुत जादा होने वाली है nervousness जादा रहने वाली है पर आपको यहां पर यही आपको एक चीज कहूंगा कि आगे बढ़ लेना एक ही रास्ता है कदम पीछे लेने से आप जिन्दे की बर इस बात का मलाल रखेंगे कि शायद अगर मैं उस समय आगे बढ़ लेता तो मैं कहीं और होता ऐसे समय में confusion हावी रह सकता है आसपास कि लोग जो हैं वो आपको ब्रहमत करने की कोशिश हैं जादा करने वाले हैं पर एक बात का धियान दोस्तों का और परिवार का जो यहाँ पर एडवाईज आपको मिले उपीनियन उनका मिले वो सबसे ज़्यादा मैटर करेगा मार्किट में लोग कुछ भी कहें उस बात को ज़्यादा अपने उपर असर मत डालने दीजेगा नौकरी पेशा लोग इस समय में ओफिस पॉलि पीट पीछे बुराई करना इसे खास तोर पर बचना चाहिए है क्योंकि कर आप रहे हैं या फिर दूसरा कोई आपसे बात कर रहा है पर इसका जो इल्जाम है वो आपके उपर आ सकता है और उसका हर जाना भी आपको भरना पर सकता है बिना बाद के खर्चे होना अन एक्स पीटेड इक्से सामने आ जाना यानि कि जा रहे हैं और उफेस अचानक से सामने कोई प्राबलम हो गई गाड़ी के अंदर सर्वेस सेंटर में गए तो बड़ा सा बिल बन گिया आफिस में गए मशीनरी खराब हो गई अचानक से दिखाने गए तो कोई मशीनरी पूरी- आपके लिए राशी भाव मही चंद्रमा है, संपत्तारा का साथ और अश्टेग वर्ग में 28 डॉट्स है, 100% positive situation बनती है और ऐसे समय में महनत को यहां भागय का साथ मिलता है, भागय देकारक स्थिती बनती है, हातों से अच्छे काम होते हैं, तो अपने आप ही जिसको name of fame कहत सटा खेल लेते हैं, यह सब कर लेते हैं, इससे खास तौर पर बचिएगा क्योंकि इस समय में हमें कर्म का साथ मिलने वाला है, जो महनत करेगा उसके लिए बहुत जादा अच्छा समय है, यहां पर खास तौर पर जो product sale करते हैं, marketing के लोग हैं, उनके लिए सबसे बहतरीन स जाएंगे, तो यह समय में कहीं ना कहीं आपकी जो presence है, जिसे हम presence कह सकते हैं, या फिर यह भी कहा जा सकता है, जो आपका influence है, influence बहुत जादा है, strong बंदा नजर आएगा, और आसपास के लोग और आपके जुड़ते नजर आ सकते हैं, ऐसे समय में एक और चीज़ आपको business से related courses हैं, उसकी पढ़ाई कर रहे हैं, internship के लिए आगे बढ़ना चाहते हैं, तो इस समय में अगर आप कोशिश करते हैं, अपनी dream company में internship की, तो वो इस समय में आपको मिल सकती है, शुबरंग रहेगा नेवी blue color, शुबंख रहेगा number seven, अब बात करते हैं मीन राशी की, इरिशिया भावदपन जादा होगा, तो गुस्सा खास तोर पर अपने finances को लेके और अपने परिवार पर इस समय में जादा आता नज़र आ सकता है, मेहनत पूरी ना होने के कारण, अपने staff का support ना मिलने के कारण, ये आपको जादा परेशानी में डाल सकता है, जिसको हम क खेला, इंसान कितनी मेहनत करें, वो वाली thinking आपके उपर हावी होगी और घर वालों पर आपका गुसा, कहर जिसे कहा जाता है, वो बरस सकता है, यहाँ पर खास तोर पर relationship में जो लोग हैं, आज के दिन सोच समझ करके बातें करें, जादा बहतर रहेगा हो सकता है, छोटी स बाद में एक बाद जुड़ती चली गई, तो जो normal बात थी जिसको neglect किया जा सकता था, वो अपने आप में एक विश्वयुद स्तर का यहाँ पर युद और कहराम देखने को मिल सकता है, शुबरंग रहेगा आपके लिए yellow color, शुबंग रहेगा number nine, यह तो हुई बात आज क अनंत चतुरदशी कब है, पूजा महरत क्या है, पूजा विधी क्या है, तो हर वर्ष भादरपज शुकलपक्ष की चतुरदशी को अनंत चतुरदशी के तौर पर मनाया जाता है, और इसी दिन गणेश महोटसव का समापन होता है, और घर में विराजे गणपती को पूजा का है, और इस वर्ष ये पावन पर्व 28 सितंबर 2023 को है, नारायन के अनंत स्वरूप की पूजा की जाती है आज के दिन, और इस दिन नारायन की विधी विधान से पूजा और वरत सभी तरे के संकटों से मुक्ती दिलाता है, मानेता ये भी है कि इस दिन वरत से अक चुके थे तब वन में भटक रहे थे तब भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें अनंत चतुरदशी का वरत रखने की सला दी थी और इसके बाद में उन पर से संकट के बादल छटना शुरू हुए और उन्होंने कौर्वों का अंत कर अपने सारे अधिकार वापस प्राप्त क अंत चतुरदशी वरत का हिंदू धर्म में काफी महत्व है और इस पर्व को अनंत चौदशी को दूसरी भाशा में अगर हम कहें तो चौदश भी कहा जाता है तो अनंत चौदश के नाम से भी जानते हैं लोग ये दिन कई अवतारों के भगवान भगवान विश्णू को याद करता है चतुरदशी के दिन भगवान विश्णू को प्रणाम करके उनकी भुजा पर अनंत सूत्र बांधा जाता है ये धागा जो है ये रेशम का हो सकता है सूती का हो सकता है और एक बाद इसमें स्पेशल है ये है कि चौदा गाठें इसमें बांधी जाती है पूरा देश इस पर्व को बड़े ही जोश और उत्सा के साथ में मनाएगा और मानियता ये भी है कि जो श्री हरी विश्णू की विधी पूरवक पूजा करेगा उसकी सभी मनुकामनें पूरी होंगी और इस दिन सच्चे मन से पूजा करने से भगवान प्रसन होकर भक्तों के सार च्छे बजे से लेके शाम को च्छे बच के पचास मिनिट तक है और इस दिन जो लोग गणपती स्थापना करेंगे उनके लिए गणपती प्रतिमा का विसरजन महरत जो है वो 28 सितंबर को सुबह 10 बच के 42 मिनिट से दोपहर के 3 बच के 10 मिनिट तक है शाम को 4 बच के 41 मिनि यहां से लेकर के 1 बच के 42 मिनिट तक यह आपके लिए महरत रहेगा अब बात आती है पौरान के कथाओं के अनुसार अनुसार अनुत चतुरदशी के त्योहार की जड़े महा काव्य महा भारत में है और इस दिन को भगवान विश्नु के दिन के रूप में मनाया जा रहा ह भगवान ने 14 लोकों की इस समय में रचना की थी इनका पालन करने और उनकी रक्षा करने के लिए 14 विबिन अवतारों के रूप में इस नश्वर संसार में आये थे और जिसने उन्हें अनंत होने का नाम दिया वे जानते थे कि उन्होंने अपने लोगों और अपनी कृतियों को बचाया है जिसके लिए उन अवतारों ने एक प्रमुक भूमिका निभाई है और इसलिए आनंत चतुरदशी के दिन का बहुत जादा महत्व है क्योंकि आप स्वयम स्रिष्टी के स्वामी को प्रसंद कर सकते हैं और सर्वोत्म आश्रवात से धन्य हो सकते हैं इस दिन किये जाने वरत का विशेश महत्व क्यों कहा जाता है ये सब उसे प्रसंद करने और आनंद और संतोश से भरा एक अनंत जीवन प्रदान करने के लिए है ये भी माना जाता है कि इस दिन उप्वास के साथ प्रचूरता और समरद्धी प्राप्त करने के लिए किया जाता है परियाप्त धन सुक और संतान इसकी इच्छा मनुश्य को अपने नश्वर अस्तित्व पर भगवान का आशरवात लेने के लिए लुबाती है ये व्रत भारत के कई राजियों में प्रचलित है और इस दिन परिवार के सदसियां द्वारा भगवान विश्णू की लोक कथाएं सुनाई जाती है अब बात आती है पूजा विधी की अगनी पुरान में व्रत का महत्व बताया जाता है ये दिन भगवान विश्णू के अनंत रूपों की याद दिलाता है तो इस दिन स्नान के बाद में धनुश लेकर के पूजन वेदी पर कलश रखना है इसमें कुश से बना अश्ठ दल कमल फूलदान पर स्थापद करना है अगर संभव हो सकता है तो भगवान विश्णू की तस्वीर का भी आप उप्योग कर सकते है इसके बाद में सिंदूर, केसर और हल्दी में डुबो करके चौदा गाठों वाला धागा आपको तैयार करना है जैसे कि शुरू में आपको बताया था ये धागा जो है ये आप इस्तमाल जो करेंगे चाहे रेशम का हो या सूती का धागा हो दोनों में से कुछ भी हो सकता है और इस धागे को भगवान विश्नु की मूर्ती के सामने रखना है पूजन विधी से सुत और भगवान की मूर्ती की पूजा करनी है और पूजा के बाद में जो मंत्र यहां पर आपको बता रहा हूँ इसका आपको चारण करना है इसके बाद में पुर्श को यानि की आदमी जो है उनको अनन्त सूत्र धागा ये बाए हाथ में यानि की लेफ्ट हैंड पर या फिर भुजा पर बांधना है तो वही महलाओं को दाहीने हाथ यानिकी राइट हैंड पर या तफिर अपनी भुजा पर बांदना है। इसके बाद में ब्रहामनों को भोजन कराना है और उनको अपने इच्छा अनुसार, सामर्थ्य अनुसार जो दक्षिना दे कर पूरे परिवार के साथ में वो प्रसाद ग्रहन करना है। अनंत चतुरदशी, क्या है, क्यों मनाई जानी चाहिए है, महरत क्या है, पूजा विधी क्या है, सभी जानकारी आपको दे दिया हूँ। आशा करता हूँ कि आप अपनी मनो कामना पूर्ण करने के लिए आज की दिन व्रत जरूर रखेंगे। हमेशा की तरह प्रातना यही रहीगी कि आपका और हमारा परिवार सदेव सुखी रहे, संपन रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजर्गों का साथ और आश्रवाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जैश्री राम एवं जैहन। झाल ठाम का सकते हमारे सकते हमारे साथ रहे हमेशं स सुरक्षित गलता करना झाल झाल कहा हाँ